कमज़ोर दिल वाले के लिए शेयर नहीं है Yes Bank, क्योंकि इसके साथ काफ़ी चीज़ें लग रही है। अब फिर मैं आपको वही बार बार बताऊंगा कि एस बी आई ये वो सारी चीज़ें काफ़ी हमें एक कार बनानी है तो इससे तेज़ी आ सकती है, पर जब पूर्णतया कार बनेगी तो इसमें सालों लग जाएंगे और जब वो रंग लेकर आएगी तो वो आज बजट कल है। बजट के भी दो तरीके होते हैं, ये दो तरीके आज समझ कर जाना सर। देखो सर, बजट के लिए लोग सोचते हैं भैया पैसा, देखो आजकल पैसा सबके पास है। अगर आपको अपने ऊपर इतना विश्वास है कि मैं एक लाख के तीन लाख कर सकता हूँ तो एक लाख तो आपको कोई भी दे देगा। को धीरे धीरे उज्ज्वलता की ओर जाकर थोड़ा बहुत अच्छा हम कर सकते हैं, है ना। तो जो सपने हमारे बहुत बड़े हैं ना, वो कम पैसों से जल्दी से पूरे नहीं होंगे। पैसे से पैसा बनाया जा सकता है। कुछ लोग कहेंगे सर बनाया जा सकता है और कुछ लोग कहेंगे सर बड़ा मुश्किल है। तो भैया पैसे से पैसा बिल्कुल भी नहीं बनाया जा सकता। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल पर जिसका नाम है Sarthak Bazar Se। आज बात करेंगे NLC INDIA की, बात करेंगे Suzlon energy, Yes Bank, IOC यानी कि Indian Oil Corporation की। सर इन सब की बात करने से पहले थोड़ा सा मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या पैसे से पैसा बनाया जा सकता है? कुछ लोग कहेंगे सर बनाया जा सकता है और कुछ लोग कहेंगे सर बड़ा मुश्किल है। तो भैया पैसे से पैसा बिल्कुल भी नहीं बनाया जा सकता। पैसे से पैसा अगर बनता तो हर एक व्यक्ति आज करोड़पति होकर ही बैठ जाता। कई बिजनेस कुछ लोग किसी के कहने पर स्टार्ट कर देते हैं या वो सोचते हैं हमारे पास काम नहीं है, ये बिजनेस करेंगे और वो बिजनेस चल नहीं पाता। तो वहाँ क्या होता है, पैसा भी गया, सब कुछ बर्बाद सा हो जाता है। इसी तरीके से लोग आते हैं शेयर मार्केट में और सोचते हैं कि पैसे से पैसा बनाकर अपनी सैलरी निकाल कर और यहाँ के राजा हमें बनना पड़ेगा। देखो सबसे पहले एक चीज़ मैं बता दूं, पैसे से पैसा बनाने की विधि अगर आपको आती है तो बनेगा, और अगर पैसे से पैसे बनाने की विधि आपको नहीं आती है तो आपका पैसा डूबेगा ही डूबेगा। ये बहुत आसान तरीका शेयर मार्केट का नहीं है कि अगर हम एक लाख इन्वेस्टमेंट करके और उसे दस लाख बीस लाख बनाने की सोचें तो भैया ये एक नामुमकिन काम है। पर एक लाख से अपनी दिशा को धीरे धीरे उज्ज्वलता की ओर जाकर थोड़ा बहुत अच्छा हम कर सकते हैं, है ना। तो जो सपने हमारे बहुत बड़े हैं ना, वो कम पैसों से जल्दी से पूरे नहीं होंगे। सबसे पहले तो ये चीज़ें आप अपना लो। शेयर मार्केट में जैसे निरंतर निरंतर कुछ भी चीज़ें होती रहती हैं, वो शेयर भाग गया, ये हो गया, वो हो गया, ये हो गया, तो हम उलझनों में फंसे रहते हैं।
मकसद आप एक तलाश कीजिए कुछ चुनिंदा शेयरों के अंदर अपनी सिप की अभिलाषा दूर तक, और अभी बीच में मैंने आपको बताया था कि डिविडेंड की माध्यम की चीज़ें दूर तक, और शॉर्ट टर्म अगर आपको करना है तो वो अलग चीज़ें से आप कर सकते हो, वरना अगर आपकी चीज़ें लंबे समय के हिसाब से है तो वाकई मुमकिन आपका पैसे से कुछ पैसा बन सकता है। भैया कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करके कहीं ना कहीं पैसा फंसेगा। और अगर आप तालमेल के साथ देखो सर, सबसे पहले सोच जो आपकी है वो आपका पैसा बनाकर देगी। है तो ये पैसे का ही काम कि भैया पैसे लगाकर ही पैसे कमाए जाते हैं, पर पैसे लगाकर कुछ लोग डूब भी तो जाते हैं। और उसके बाद से फिर लालची चीज़ें हमारे सामने आ जाती हैं, कोई हमें कॉल करता है, कोई हमें कुछ बताता है, कोई अपना टेलीग्राम ज्वाइन करवाता है, तो हमारी उलझनें और माइंड की डिस्टर्ब सी हो जाती हैं। आप उस सेक्टर या उस कंपनी पर अपने विचार को अच्छा कीजिए जो कुछ अपनी चीज़ों को आगे के लिए बताया जा रहा है, अपनी चीज़ों को आगे के लिए बताया जा रहा है, अपने में विस्तार करने की नीतियां बताया जा रहा है, फिर उसके अंदर समय देकर सिप के साथ उसमें कामयाबी हासिल की जा सकती है। तो आज का माध्यम जो है पैसे से पैसा बन तो सकता है, पर सबका बन जाएगा ये मुमकिन बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सबका धैर्यता, सबकी सोचने देखने की व्यवस्था अलग-अलग होती है। तो आज से आपको उन चीज़ों को छोड़ना है जो सपनों में हमें घेर रही है। सपने देखने अच्छे हैं, पर शेयर मार्केट के सपने देखना मेरे हिसाब से बहुत <laughs> गलत चीज़ है, जहाँ पर कुछ लोग, अ, सोच रहे हैं कि बहुत जल्दी से पैसा कमाया जा सकता है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले सिलेक्ट करना है शेयरों को, और दूसरा उसकी बारीकियों को खुद भी जांचना है, उस हिसाब से उसकी वीडियो देखनी है, फिर उसको अपने साथ रातों को बैठकर उसकी एनालाइज कीजिए, देखिए, इधर उधर की चीज़ें समझिए, फिर उसके अंदर अपनी चीज़ों को लंबे समय के लिए रखिए। और जब आप ये काम करने लग जाएंगे, वाकई आपका पैसे से पैसा बनेगा। मैं ये नहीं, मैंने ये आपको इसलिए कहा है क्योंकि काफ़ी लोग सोचते हैं भैया पैसा ला-, देखो आजकल पैसा सबके पास है। अगर आपको अपने ऊपर इतना विश्वास है कि मैं 1 लाख के 3 लाख कर सकता हूं, तो 1 लाख तो आपको कोई भी दे देगा। विश्वास, जब आपको पता है कि मार्केट में हम 1 लाख लगाकर 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख कर सकते हैं, तो पैसा तो फिर आप कहीं से भी ला सकते हैं। क्या फिर वो चीज़ें हो जाएंगी?
ये इसलिए मैं वो आपको बताता हूँ क्योंकि मेरे पास इस तरीके की कमेंट भी आते हैं, इस तरीके की कॉल भी आती है मेरे पास, जहां हम कुछ चीज़ों को उस हिसाब से देख रहे हैं कि भैया अब सब कुछ हमारे पास हो जाएगा क्योंकि हमारे पास एक ना जादू की छड़ी मिल गई और वो डीमैट अकाउंट है और उसके अंदर हमारा अकाउंट खुल गया और पैसे बन जाएंगे। देखो सर, ये दो अकाउंट वाला फार्मूला मुझे बहुत विशेष तौर पर बहुत अच्छा लगता है, जहाँ पर हम कुछ शेयरों को दस दस बीस बीस तीस तीस जिसकी जो क्षमता है भैया अपने पैसों के हिसाब से डिविडेंड वाले या अलग रणनीतियों के साथ आगे तक रखते हैं और दूसरों से अपने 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 प्रॉफिट की मंशा को देखते हैं। तो मेरे हिसाब से ये जो आपके पास अगर दो अकाउंट है तो आप उसमें एक जर्नी इस तरीके की रखिए भैया, उसमें होल्ड करने की क्षमता को बनाकर रखना है, चाहे वहाँ गिरावट आए चाहे कुछ आ जाए। लिंक डिस्क्रिप्शन में अगर आपको एक अकाउंट खोलना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जो लोग मुझे ज्वाइन करते जा रहे हैं उनका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता जा रहा हूँ। तो विशेष तौर पर कल जो गुरु पूर्णिमा के दिन इतने सारे कमेंट आए, सबका मैंने विशेष तौर पर रात के दो तीन बजे तक के जवाब दिया है। और हम सब मिलकर इस जर्नी को आगे बढ़ाएंगे और नॉर्मली तरीके से इस चीज़ को आगे की तरफ हम खींच सकते हैं। बजट कल है, बजट के भी दो तरीके होते हैं, ये दो तरीके आज समझ कर जाना सर। देखो सर, बजट के लिए या किसी इवेंट के लिए बजट की रणनीतियां हमारी जो देश में वर्क होगा, जो देश के लिए चीज़ें होंगी, किसी अन्य सेक्टर के लिए, किसी दूसरे अन्य सेक्टर के लिए सरकार की जो आकांक्षा है वो बजट के द्वारा पता लगेगी, चाहे वो रेलवे के लिए हो, बैंकिंग सेक्टर के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हो, फर्टिलाइजर शेयरों के लिए हो, किसी भी सेक्टर के लिए हो, वो बजट के द्वारा पता लगेगी। और कुछ लोग इस इवेंट को भुनाना चाहते हैं और वो इसको शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी देखते हैं। और लाजमी मैं आपको एक चीज़ बता दूं, कुछ बड़े निवेशक ऐसे होते हैं वो समझते हैं कि जब सरकार ने अपने बजट में अगर रेलवे के लिए कुछ कर दिया तो वो दो चार दिन की चीज़ें नहीं रह गई, अब वो पूरे पाँच साल की चीज़ें रह गई हैं। आप एक चीज़ समझो, जब सरकार ने अपने कार्यकाल में एक बजट प्रस्तुत जैसे कल करेगी तो जिस भी सेक्टर के लिए होगा तो बड़े जो निवेशक होते हैं, या डी आईज हो गए, एफ आईज हो गए, बड़े बड़े लोग हो गए, तो वो अपना एक ज़्यादा अमाउंट उस सेक्टर के शेयरों पे या उस अलग रणनीति के सेक्टर पर लगा देते हैं और फिर वो शांत बैठते हैं। हाँ, इस वजह से भी तेज़ी आ सकती है, पर उनके मसले लंबे हो जाएंगे, क्योंकि जब सरकार ने अगर रेलवे के लिए कुछ बजट पास किया तो वो कार्य होंगे।
और वो कार्य साल, दो साल, तीन साल में रंग लाएंगे। तो बजट एक ऐसी चीज़ बन गई कि अगर हमारे बजट के मंशा को देखकर हमने किसी चीज़ में लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट कर दिया और वो चीज़ों को समझ लिया कि इस चीज़ के लिए सरकार ने कुछ किया है, तो भैया फिर प्राइस मत देखो, फिर दूर तक की दृष्टि देखो। अब इसी में दूसरे लोग होते हैं, वो सोचते हैं कि भाई जब बजट के लिए होगा तो शेयर बड़ी तेज़ी के साथ ऊपर जाएंगे, बाई चांस नहीं गए तो अलग बात है, जाएंगे तो क्या करेंगे, वो प्रॉफिट बुक करेंगे और वो छोटा मोटा प्रॉफिट लेकर यहाँ से निकल जाएंगे। पर अगर आप बजट का मसला समझो, वो देश की प्रगति के लिए कुछ चीज़ की जा रही है तो वहाँ पर हमें सालों साल देने पड़ेंगे। आज मैंने आपको बजट की चीज़ें बता दी हैं। शॉर्ट टर्म भी करना चाहिए, पर उस शॉर्ट टर्म के साथ साथ उस सेक्टर पे जो चीज़ें हुई हैं, आंख बंद करके, अगर रेलवे के लिए हुई हैं तो रेलवे के अच्छे शेयरों को दूसरे अकाउंट में छोड़ो, फार्मा सेक्टर के लिए कुछ हुआ है फार्मा के शेयरों को दूसरे चीज़ों में छोड़ो, एग्रीकल्चर के लिए हुआ है तो फर्टिलाइजर के शेयरों को दूसरी चीज़ों के साथ छोड़ो। अभी आपको देखने को मिला होगा फर्टिलाइजर के शेयर तेजी के संकेतों के साथ भाग रहे हैं। ये वही चीज़ है जब देश के प्रधानमंत्री जी ने कृषि की चीज़ों के लिए कुछ कहा था, उस दिन दो तीन दिन तेजी आई थी। फिर मैंने आपको कहा था कि बजट में जब इस तरह की चीज़ें भी हो सकती तो आज भी आपको तेजी देखने को मिली है उसके अंदर। तो ये बहुत बड़ी रणनीतियाँ होती हैं। तो बजट एक बहुत विशेष तौर पर चीज़ें हैं जहां कुछ लोग शॉर्ट टर्म देख रहे हैं और कुछ बड़े निवेशक इसको लंबे समय के लिए देख रहे हैं, क्योंकि अगर हमारे देश ने कहा है कि हमें एक कार बनानी है तो इससे तेज़ी आ सकती है, पर जब पूर्णतया कार बनेगी तो इसमें सालों लग जाएंगे और जब वो रंग लेकर आएगी तो वो आज की हिसाब से कई गुने पर शेयर होंगे। समझ में आई रणनीति? तो इस रणनीति को आज मुझे आपको समझाना था। बजट दो तरीकों से आपको देखना चाहिए ना। हम देख रहे हैं तेज़ी आएगी, बुक करके निकल जाएंगे। कुछ लोग समझ रहे हैं यहाँ से हमें पता लग गया कि इस सेक्टर में कुछ होने वाला है। बहुत विशेष तौर पर वीडियो है भैया, गहराई से समझो इन चीज़ों को, तब आपको समझ में आएगा। Yes Bank के ऊपर जैसे उसका रिजल्ट आया, मैंने आपको उसकी सारी विशेषता ही बता दी थी। मैंने कहा भैया इतना अच्छा खासा रिजल्ट इसने प्रस्तुत कर दिया, प्रॉफिट भी कर दिया, पर वो रंग मंडे के दिन नहीं लाता Yes Bank. ये कई क्वार्टरों का जब इसका रिजल्ट हमने देखने को मिला तो हमारे साथ ये प्रतिक्रिया हुई कि जिस दिन रिजल्ट आता है उस दिन तो, तो बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बन जाती है। और मैंने आपको कहा था कि काफ़ी लोग आपको कह देंगे कि बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें होगी भैया, धमाका कर देगा, वो कर देगा, पर अगर आपने मेरी वीडियो डीप सर्च या इसी चैनल की देखी होती तो आपको पता लग जाता कि वो तेज़ी लंबी, देखो सर बहुत कमज़ोर दिल वाले के लिए शेयर नहीं है Yes Bank, क्योंकि इसके साथ काफ़ी चीज़ें लग रही है। अब फिर मैं आपको वही बार बार बताऊंगा कि एस बी आई ये वो सारी चीज़ें काफ़ी हैं, उसे होने में सालों लग जाएंगे। अब जो ये रिजल्ट प्रस्तुत कर रहा है इसे देखकर सिर्फ इन्वेस्टमेंट होता है, इसमें शॉर्ट टर्म नहीं हो सकता इसके अंदर।
अगर इतना अच्छा ये होती तो आज ये सीधा आपको उनतीस के लेवल दिखा देता Yes Bank. दिखाया नहीं, ये लंबे समय का शेयर है। और आप देख लेना जब भी इसका रिजल्ट आता है अधिकतर शनिवार को आता है, और मैंने तो इसके हर क्वार्टर को इसको भापा है और मैंने आपको हर बार बताया कि भैया किसी के चक्करों में आकर तेजी के संकेतों के साथ इस शेयर को मत लेना, पर कि लंबे समय के विषय हैं तो देख सकते हो ना। सर एक बार वीडियो देख लेना Yes Bank की। तो अब लोग कहेंगे सर अब क्या करें? देखो सर इतनी एक रुपये की उछाल, इतने अच्छे रिजल्ट आने में, और दूसरे कंपनी का रिजल्ट आता तो पता नहीं कहाँ भाग जाता वो। तो ये क्या चीज़ है? ये धैर्यता वाला शेयर है। तो ये लंबी स्थितियों के साथ आप इसको देख सकते हो। तो सर NLC INDIA जो है देश की लिंग लाइट और बिजली के व्यवसाय में लगने वाली एक कंपनी है, जिसको अपनी क्षमता को रिन्यूएबल एनर्जी हो गया या ताप थर्मल पावर से जो बिजली उत्पन्न होती है उसको बढ़ाने का उद्देश्य इस कंपनी का बेहतरीन तरीकों से है। देश की वन गीगावाट अक्षय ऊर्जा की पहली कंपनी NLC INDIA अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए 2030 तक 17 गीगावाट तक की क्षमता जोड़ेगी। और अब 17 गीगावाट तक की क्षमता ये पूर्णतया रिन्यूएबल एनर्जी में नहीं, अभी इसकी अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी की क्षमता देखें तो 1.4 गीगावाट की है। और अगर इसकी हम ताप की क्षमता देखें, जो थर्मल पावर से क्षमता होती है, उसकी अगर हम क्षमता NLC INDIA की देखें तो वो करीब 4.6 गीगावाट की है। तो टोटल 6 गीगावाट की क्षमता दोनों मिलाकर है। अब 1.4 गीगावाट क्षमता को ये 6 गीगावाट की क्षमता रिन्यूएबल एनर्जी जो क्षमता 1.4 गीगावाट की है, इसको 6 गीगावाट की क्षमता ये 2030 तक का लक्ष्य देख रहे हैं। और दोनों मिलाकर ये क्षमता को 2030-31 तक करीब 17 गीगावाट तक के कर देंगे। एक चीज आपको समझ लेनी चाहिए कि रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ इस तरीके की जो कंपनियां हैं जो ताप में काम करती है या अन्य ईंधनों में काम करती है या ओएनजीसी जैसी कंपनियां, ये पहल कर रही है अपने को स्वच्छ ऊर्जा की तरफ लाने की और अपना आधार बनाने की। और उसी चीज़ के लिए NLC INDIA ने एक आईपीओ लाने का सुझाव यानी कि योजना बना ली है। और ये वित्त वर्ष 2026 की पहली तिमाही यानी कि क्वार्टर वन में 2026 में इस चीज़ का आईपीओ भी ला सकती है। और ये सारा का सारा अपनी स्वच्छ ऊर्जा को पूर्णतया बढ़ाने की एक कवायद जो है NLC INDIA ने देखी है। अब इस उद्देश्य के लिए ये विदेशी कंपनियां और आसान ऋण आसान ऋण जो होता है ना बैंकों से लेने के लिए भी योजना बना रही है। तो पूर्णतया NLC INDIA अब आपको एक तो रिन्यूएबल एनर्जी और एक अपनी ताप की जो इसकी क्षमता है, जैसे लिग्नाइट आपको पता है ना, भूरे जो कोयले होते हैं, काले कोयले होते हैं, उसमें ये नंबर वन कंपनी है इंडिया की, ये आप समझ लेना। तो देश में एक क्रांति सी आ रही है और वो क्रांति है रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ उतरने के लिए, और उसे देखते हुए ये अपनी क्षमता को जो सिक्स गी, सिक्स गीगावाट की करेगा रिन्यूएबल एनर्जी में, उसके लिए इसको पैसों की भी आवश्यकता होगी और उसके लिए इसने आईपीओ की चीज़ें हमारे सामने रख दी है। भैया ये दूर के लक्ष्यों वाले शेयर हैं। मैंने आपको कई बार बताया कि अगर हम सिर्फ पेट्रोल डीजल में ही सीमित रह गए ना, तो फिर ये देश की बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं ये आगे जाकर क्या पेट्रोल डीजल में ही वर्क करेगी, और जब पूरा ज़माना रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ है और ये देश की बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं इनके ऊपर इतना संपत्तियां हैं, तो क्या ये अपनी चीज़ों को आगे नहीं देखेगी? भैया देख रही है, जिसके अंदर ONGC हो गया, NLC INDIA हो गया, IOC हो गया, कई ऐसी कोल इंडिया हो गया, ये सब रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ चलने की चीज़ें हैं। ये CMD ने बता दिया है अपने लक्ष्य, और ये लक्ष्य है ग्रीन एनर्जी की तरफ और अपनी क्षमता को, चीज़ों को अच्छा करने के लिए आईपीओ की तैयारी। भैया ये लंबे समय होते हैं, इन चीज़ों को आपको समझकर चलना पड़ेगा। IOC देश की एक बड़ी तेल कंपनी है, ये आपको समझकर चलना पड़ेगा। और तेल की रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल में कंपनी वर्क करती है और कहीं ना कहीं देश की प्रगति के लिए अपनी चीज़ों को अच्छा करने की चीज़ें हमें बताती जा रही है। IOC आज से नहीं कई वर्षों से गैर तेल व्यवसाय होते हैं, यानी कि एक तो हो गया ईंधन का, ऑयल का काम, उसके अलावा दूसरी तरफ जैसे पवन में, सौर ऊर्जा में, दूसरा प्राकृतिक गैस में, इस तरफ अपने लक्ष्य को आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा कदम जो है IOC उठा रही है। देखो अभी मैंने आपको क्या कहा था कि डीजल और पेट्रोल इस तरीके की जो ईंधन होते हैं उस पर अभी तक के आपको ज़्यादा से ज़्यादा IOC काम करते हुए देखने को मिला है, पर कंपनी अपने दूसरे व्यवसाय को यानी कि इन तेल से हटकर गैर तेल के जो यानी कि इनके बिना जो एक अलग व्यवसाय है जो ग्रीन एनर्जी पे होता है उस पर अपना लक्ष्य सेट कर रही है। ये एक बहुत बड़ी बात है सर। दूसरी एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि IOC को आप ना अब बैटरी वाला शेयर की तरह भी देख सकते हो। अभी तक के आपको पता है कि हमारा जो एक्साइड बैटरी अन्य बैटरी पे वर्क करते हैं, पर आप अगर आप बैटरी का भी शेयर देख रहे हो तो IOC भी उसके अंदर नंबर वन बनने की तैयारी में काफ़ी अच्छा अपनी चीज़ों को करता जा रहा है। भारत में लिथियम आयन बैटरी विनिर्माण की अवसरों की तलाश करने के लिए इसने जापान की कंपनी पैनासोनिक के साथ भी हाथ मिलाया हुआ है। और बैटरी स्वैपिंग यानी कि आपको वो चीज़ करता हुआ देखने को IOC मिलेगा जहां पर अगर आप अपनी, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक कोई वाहन है और उसकी बैटरी निकल सकती है तो बैटरी स्वीपिंग इसके लिए भी कंपनी वर्क कर रही है, यानी कि अपनी बैटरी लगाकर इसके चार्जिंग स्टेशन पर रख दो और वहाँ से दूसरी बैटरी ले जाओ। तो ये बहुत बड़ी योजना लिथियम आयन बैटरी के क्षेत्र पर IOC करने की दिशा में आ रहा है। और दूसरा, इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए चार्जिंग स्टेशंस में बड़ी तेजी के साथ कंपनी वर्क करते हुए आगे आपको देखने को मिलेगी। तो ये हो गया गैर तेल व्यवसाय, यानी कि बिना तेल का अलग तरीके का व्यवसाय जो बैटरी से इसको बेहतरीन करता जा रहा है। और आपको एक चीज़ और पता लगना पड़ेगा कि अगर ये गैर तेल कारोबार को में अवसर तलाश कर रही है तो इसने बोल दिया है कि ये अपनी प्राकृतिक गैस की बिक्री को 3 गुना बढ़ाने के लिए वर्क कर रहा है, यानी कि एलएनजी पर 3 गुना बिक्री बढ़ाने के लिए भी वर्क कर रहा है IOC कर रहा है। और नवकरणीय ऊर्जा को करीब तक बढ़ाने की क्षमता के लिए ये 2031 तक वर्क करेगा। ये बहुत बड़ी चीज़ IOC अपनी चीज़ों को अलग करता जा रहा है। IOC को लिथियम आयन बैटरी की क्षमता 5 गीगावाट घंटे तक बढ़ानी है और ये आपको बैटरी सेक्टर में अच्छा वर्क करते हुए देखने को मिलेगा। IOC 2031 तक रिन्यूएबल एनर्जी की क्षमता करीब 31 गीगावाट की क्षमता जोड़ने के लिए काम कर रहा है और ये सौर पवन की क्षमता को चीज़ों के साथ भी करेगा। और एक चीज़ मैं आपको बताऊं, एसजेवीएन जो शेयर है, मैंने आपको पहले भी बताया था, वो IOC के इस कार्य के लिए आगे की दिशा, जो नवकरणीय ऊर्जा के लिए आगे की जो दिशा, एक न्यूज़ निकल कर आई थी कि IOC ने एसजेवीएन के साथ जो हाथ मिलाए थे ताकि वो पवन सौर हाइब्रिड के लिए IOC की इस तरीके से गैर तेल का जो कारोबार है उसको बढ़ाने के लिए भी हाथ मिलाया, जो दीर्घकालीन लंबे समय के लिए है। तो 2030 का खाका IOC ने तैयार कर दिया। और यहाँ से आपको देखना है कि अगर आपको बैटरी की तलाश है कि भैया बैटरी वाला शेयर कौन सा है, तो उसकी ये प्लानिंग करके बैठा भैया IOC. और बैटरी स्वीपिंग जो होता है, ये आपने देखा भी होगा भैया, अपनी बैटरी लगाओ दूसरी बैटरी लेके जाओ, ये उस मॉडल पर वर्क कर रहा है। जब हम किसी शेयर की एनालाइज करते हैं तो उसकी बारीकियों को जानना सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है।
तो IOC देश की एक बड़ी कंपनी, और अब तो आपको पता ही है डिविडेंड की तो बौछार कर देता है ये। अभी सात रुपये का डिविडेंड भी इसने दिया है। तो अब ये डिविडेंड का माध्यम, बहुत से लोग पूछते हैं डिविडेंड के साथ डिविडेंड शेयर, तो सर एक IOC भी है आपके सामने है ना, इसको भी देखना है। तो भैया NLC INDIA ने अपने आईपीओ की चीज़ें और अपनी सिक्स गीगावाट की चीज़ें हमें बता दी जो रिन्यूएबल एनर्जी पे है। IOC अपनी क्षमता को जिस तरीके से प्राकृतिक गैस में तीन गुना बढ़ाने की चीज़ों के साथ देख रहा है, वो भी एक महत्वपूर्ण चीज़ है। दूसरा, ये अपनी क्षमता को रिन्यूएबल एनर्जी में इकतीस गीगावाट की करने की क्षमताओं के साथ है, ये भी बेस्ट है। फिर इसका जो चीज़ें, जो पैनासोनिक कंपनी है जिसके साथ ये लिथियम आयन बैटरी के विनिर्माण की अवसरों को खोज करेगा, फिर ये अपनी चीज़ों को और अच्छा करेगा। तो यहाँ पर भी IOC एक बेस्ट वर्क है। देखो तो जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ suzlon energy की ये वाली, अभी तक के suzlon energy का रिजल्ट निकल कर नहीं आया है, है ना, तो इसके ऊपर हम कल फिर वीडियो बनाएंगे। पर अगर आपने मेरी कल की वीडियो suzlon energy पे देखी होती तो मैंने वहाँ पर आपको एक चीज़ बताई थी कि कितना कितना इसके पास ऑर्डर बुक है और क्या क्या की मंशा सीएफओ ने इसके अंदर हमें बताई है। बहुत महत्वपूर्ण वो वीडियो है, वरना तेजी के घोड़े वाली वीडियो तो सब बनाएंगे भैया। आज अगर इसका रिजल्ट बाई चांस अभी तो आ नहीं आया, बाई चांस इसका रिजल्ट थोड़ा देर बाद आ जाए, फिर आपको वीडियो खटाखट खटाखट देखने को मिलेगी, सुजलोन ने ये हो गया, वो हो गया, ये हो गया, उससे कुछ भी हासिल नहीं होगा। उससे एक दो दिन की तेज़ी है। लंबे समय के अगर आपके वजूद है तो भैया जिस तरीके से मैं वीडियो बना रहा हूँ इसे समझने की कोशिश करो। और कल की वीडियो अगर आपने suzlon energy पे नहीं देखी, कृपया एक बार फिर से उसे देखें, उसके अंदर बहुत एक अच्छी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा तो बता ही दूँ, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ हमें देखने को मिली है कि आनंद राठी जी ने अपने पचपन रुपये के जो पहले खरीद के टारगेट इसके दिए थे भैया वहाँ तक के पहुँचेगा, उसमें संशोधित कर दिया है। तो भैया अभी रिजल्ट तो आया नहीं, लेकिन अट्ठावन रुपये के टारगेट यानी फिफ्टी एट रुपीज़ के टारगेट suzlon energy के आनंद राठी जी के तरफ से निकल कर आ रहे हैं। तो देखो सर, अब कर्जा मुक्त कंपनी आपके सामने है, थोड़ा सा शेयर होल्डिंग पैटर्न में आपको प्रमोटर कम देखने को मिलेंगे, वो भी मैंने आपको कल समझाया है। तीसरा, जिस चीज़ के लिए वर्क करता है वो देश के अंदर एक ग्रीन एनर्जी के अंदर जो है क्षमता को जोड़ने वाली ये कंपनी है। आज मैंने आपको IOC की चीज़ें जो बताई हैं वो उसके अंदर क्या देखने को मिला आपको, पवन और सौर और बैटरी और एलएनजी, ये सब ग्रीन एनर्जी की चीज़ों के साथ है। फिर जब मैंने NLC INDIA के बारे में आपको बताया कि 1.4 गीगावाट की क्षमता NLC INDIA की फ़िलहाल की है और इसे ये 6 गीगावाट की 2030 तक करेगा, तो वो भी तो यही पवन की चीज़ों के साथ और ये सोलर की चीज़ों के साथ और अन्य चीज़ों के साथ आगे बढ़ाएगा। और ये पूर्णतया आपको विंड टरबाइन में चीज़ों में वाली कंपनी है। तो इसका रिजल्ट अगर बाई चांस अभी तो नहीं आया है कि अगर इसने रिजल्ट बेहतर कर दिया पिछले क्वार्टर से, तो बेस्ट होगा, क्योंकि पिछले बार इसका दो हज़ार एक सौ एक सौ पचानवे करोड़ रुपए की सेल्स और दो सौ चौवन करोड़ का प्रॉफिट था। अब हमें इसका जो क्वार्टर वन है ये पूर्णतया इसको जज करना पड़ेगा। पर अगर आप कंपनी की वैल्यूबल चीज़ों को जज करना है तो फिर इसकी ऑर्डर बुक को भी देखकर चलना पड़ेगा, है ना। तो वो भी चीज़ें देखिए और कल की वीडियो देखिए, उसके अंदर कुछ आपको अच्छी चीज़ें देखने को मिल सकती है। तो भैया पैसों से पैसा बन सकता है, पर पैसों से पैसा सपने देखकर नहीं बन सकता। सोच पे आधारित है, अपनी रणनीति को बनाइए, किस तरीके से आपको कब प्रॉफिट लेना है, उस प्रॉफिट को कितना बचाना है, कितना लगाना है, कहाँ ट्रांसफर दूसरे अकाउंट में करना है, ये रणनीति आपको आनी चाहिए। बजट के दो तरीके मैंने आपको बता दिए, कुछ शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ उसी चीज़ में देख रहे हैं लॉन्ग टर्म, क्योंकि सरकार तो उस लक्ष्य को पूरा करेगी ना, वो इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोई आपको ये नहीं बताएगा। NLC INDIA जो आईपीओ लेकर आ रहा है वो ग्रीन एनर्जी की तरफ अपने बढ़ते कदमों को दिखा रहा है। वो उससे ही पता लग जाता है कि अपनी क्षमता को सिक्स गीगावाट करेगा, जो अभी 1.4 गीगावाट की है। तो ये कंपनी आपकी ताप की क्षमता और ग्रीन एनर्जी की क्षमता से और अपने व्यू के अनुसार बेस्ट है, जो लंबे समय के लिए आप इसे देख सकते हो। IOC जहां आपको पहले तेल, डीजल, अन्य अन्य चीज़ों के बारे में पता था, आज आपको बैटरी के बारे में और इसकी रणनीतियाँ मैंने आपको समझा दी है। तो वो आपको देखो तो कब क्या होता है कि हम जब हम छोटे-छोटे शेयरों के पीछे पड़ जाते हैं तो हम वैल्यूबल शेयरों को खो देते हैं। वैल्यूबल शेयरों को हम खो देते हैं, इसलिए वैल्यूबल शेयरों को पहले ही पहचानिए, पहले ही चाहे दो दो तीन तीन पाँच पाँच शेयर जो आपकी क्षमता है, जो आपका निर्माण कर सकते हैं, उस हिसाब से एनालाइज करके चीज़ों को देखिए, नहीं तो पेनी स्टॉक तो हमें घेर कर ही जाएंगे। suzlon energy का जो रिजल्ट अभी मेरे सामने बिल्कुल भी नहीं आया, पर अगर आप मेरी कल की वीडियो देखें तो उसके अंदर आगे की दिशा अच्छी आपको दिख सकती है, वरना एक दो दिन की तेज़ी हमें कुछ भी बेहतर करके नहीं जाएगी। तो सर मेरी जो वीडियो बन रही है किसी को खरीदने बेचने की दिशा के अनुसार बिल्कुल भी नहीं बन रही है। अपनी एनालाइज को सबसे तेज करना सर, हमारी एनालाइज को समझने की कोशिश करना और टारगेटों से उलझने से अच्छा है चुपचाप शांत बैठकर न्यूज को समझना, फंडामेंटल को समझना और कंपनी के आगे की प्लानिंग को समझना, वो आपको विशेष तौर पर अच्छा करेगा। तो चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए और अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।